क्या Nitish Kumar नौवीं बार मुख्यमंत्री का शपथ लेंगे? ऐसे कई बार राजनीतिक हलचलों में बातें चलते रहती हैं। अभी हमारे साथ Dhirendra ji हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। जरा जानेंगे और समझेंगे कि नीतीश बाबू जो इतना अल्टी पल्टी करते रहते हैं उन तमाम मुद्दों और बातों को लेकर कि अभी जिस प्रकार से तेजस्वी यादव का पीठ ठोककर वह बता रहे हैं कि यही भविष्य का मुख्यमंत्री होगा, मगर उनके मन में कुछ और और कार्यकलापों में कुछ और कई बार देखा गया है। तो Dhirendra ji, क्या लगता है नीतीश जी क्या नौवीं बार शपथ लेंगे?
नौ जो अंक है ना, वो सनातन संस्कार में बड़ा शुभ माना गया है।
जी।
तो आपका प्रश्न जो है वो शुभ को लेकर है कि क्या ऐसा शुभ होगा।
जी
और मुझे ऐसा लगता है कि जब भविष्य हम नहीं जानते हैं, कोई नहीं जानता है कि कल क्या होगा, तो उम्मीद तो शुभ की रखनी चाहिए।
जी। नौ से ज़्यादा, नौ से ज़्यादा ग्यारह को शुभ माना जाता है लगता
मुझे ऐसा लगता है। हाँ, आ, अनायास ही सही। आ, किसी ज्योतिष ने मुझे एक बार बताया था, साल 2015 की ये बात है, जिसमें Nitish Kumar लालू यादव के साथ मिलके चुनाव लड़ रहे थे और उस समय भी ये बीजेपी से अलग थे। 2015 के विधानसभा चुनाव की बात मैं कर रहा हूं। बताया गया था कि Nitish Kumar 2029 तक बिहार के मुख्यमंत्री पद पर आसीन रहेंगे, एकल पद पर 2029 तक आसीन रहेंगे। ये एक ज्योतिष के कहे गए वक्तव्य के आधार पर मैं आपको कह रहा हूं। अब 2029 तक में ये नौवीं बार शपथ लेते हैं या 2029 पहुंचते पहुंचते ग्यारहवीं बार हो जाएगा, ये तो भविष्य के गर्त में है। क्योंकि ये जितना पलटी मारते हैं इनको खुद भी अंदाजा नहीं है कि हम नौवीं बार लेंगे या ग्यारहवीं बार लेंगे। लेकिन एक भविष्यवक्ता के बिहाफ पर मैं कह रहा हूं, उनका नाम मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि वो उस समय भी बताए थे कि मेरा नाम ना कोट किया जाए। Nitish Kumar 2029 तक चाहे जिस प्रकार से हो, धोखे से हो या धक्का से हो, मुख्यमंत्री पद पर आसीन रहेंगे। पहली बात। दूसरी बात, बारंबार Nitish Kumar कह रहे हैं तेजस्वी जी की तरफ इशारा करते हुए कि 2025 में इनको बढ़ाना है, अब हम इनके लिए काम कर रहे हैं, भविष्य इन लोगों का है, इन लोगों को ही बिहार को आगे लेके जाना है।
ये ये शब्द Dhirendra ji लगता है कि ब्लैकमेल टाइप का एक था, पुचकार रहे हैं हलाल करने के पहले।
नहीं, ब्लैकमेल नहीं है। Nitish Kumar ने जिस जिस व्यक्ति को कहा कि अब इनके भरोसे आगे चलना है और यही अब आगे लेकर चलेंगे, वो तमाम व्यक्ति को Nitish Kumar साल, दो साल और तीन साल होते होते काट के किनारे कर दिए। ये Nitish Kumar की कार्यशैली है। 2010 तक Nitish Kumar के राजनीतिक उत्तराधिकारी माने जाते थे ललन सिंह।
2010 में ललन सिंह का पर कतर दिया गया, ललन सिंह पार्टी से भी अलग हो गए। 2010 से लेकर वर्तमान तक Nitish Kumar के राजनीतिक उत्तराधिकारी माने जाते थे आरसीपी सिंह। आरसीपी सिंह आज कहां हैं? 2020 के बाद बदली हुई परिस्थिति में अपनी पार्टी के विलय करते हुए उपेंद्र कुशवाहा आए Nitish Kumar के साथ, और उपेंद्र कुशवाहा के समर्थकों के बीच में यह मैसेज था कि Nitish Kumar के राजनीतिक उत्तराधिकारी होंगे उपेंद्र कुशवाहा। आज उपेंद्र कुशवाहा अपने शरीर के किस किस मोड़ पर रो रहे हैं और राजनीति में कहां कहां क्या गलती किए हैं, अकेले में बैठकर सोचते होंगे। इसलिए Nitish Kumar ने जब जिसको कहा कि ये उत्तराधिकारी होंगे और भविष्य इन्हीं का है और इन्हीं के आश्रय आगे बढ़ना है, तभी उस व्यक्ति को सतर्क हो जाना चाहिए।
तेजस्वी को ये बात पता चल रहा है कि लालू जी तो ये समझ गए होंगे कि उनका दाव पेच तो मोटा मोटी समझते होंगे, क्या लगता
मुझे लगता है कि तेजस्वी जी भी समझ गए, जब हम समझ रहे हैं तो तेजस्वी जी क्यों नहीं समझ रहे होंगे। और दूसरी बात है कि उनको समझाने वाले लोग उनके पास उपलब्ध होंगे। लेकिन है क्या कि कई बार ऐसी स्थिति रहती है जिसमें चीजें रिपीट नहीं होती। हो सकता है कि तेजस्वी जी जो अभी तक की जो ट्रेंड बन चुकी है नीतीश पॉलिटिक्स का, उसको ध्वस्त करने में लगे हुए हों। चूंकि आखिर वो कौन सी परिस्थिति थी कि Nitish Kumar को यह कहना पड़ा कि 2025 में तेजस्वी यादव के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जाएगा और तेजस्वी यादव के नेतृत्व में महागठबंधन चुनावी समर में उतरेगा। यह परिस्थिति बता रहा है, यह शब्द बता रहा है, यह स्टेटमेंट बताता है कि महागठबंधन के अंदर खाने सब कुछ सही नहीं है। अचानक क्यों कहना पड़ा Nitish Kumar को कि 2025 हम इनके नेतृत्व में लड़ेंगे?
है? जबकि वो इतना जल्दी राज नहीं छोड़,
यकीन मानिए तेजस्वी यादव के खेमा से या राजद की तरफ से या महागठबंधन में आंतरिक तौर पर इस बात की मांग चल रही थी और इस बात की वकालत हो रही थी, इस बात का कसरत किया जा रहा था कि Nitish Kumar को यहां से हटा के केंद्र की राजनीति में भेजा जाए और प्रदेश में तेजस्वी यादव को दिया जाए। ऐसी स्थिति में Nitish Kumar ने ऐसे तमाम रणनीतिकारों को एक तरीके से विराम दिया कि 2025 में हम खुद इनको दे देंगे। एक चीज
ताकि तंग तंग ना करे, जैसे बच्चा होता है ना, चॉकलेट देख लेता है तो
बिल्कुल बिल्कुल एक सांत्वना दिया गया है। इसके बावजूद एक चीज गौर कीजिएगा, उन्होंने कहा कि 2025 हम इनके नेतृत्व में लड़ेंगे। इसका मतलब यह भी तो हो सकता है ना कि 2025 के पहले ही सत्ता परिवर्तन हो जाए।
डर है।
इसका मतलब यह होता है ना कि 2025 के पहले ही सत्ता परिवर्तन हो जाए।
बिल्कुल।
तो इन बदली हुई परिस्थिति में Nitish Kumar को ऐसा बयान देना पड़ा है, लेकिन Nitish Kumar की जो राजनीतिक कार्यशैली है और Nitish Kumar के भविष्य, Nitish Kumar के जन्म कुंडली के आधार पर जिस ज्योतिषाचार्य ने मुझे Nitish Kumar का भविष्य बताया था, उसके आधार पर मैं कह रहा हूं कि येन केन प्राक्रेन, वीपी सिंह का एक बड़ा फेमस डायलॉग था कि चाहे धोखे से बने हो या धक्का से बने हो, पीएम बन तो गए ना।
नीतीश जी के भी कुंडली में कई बार नजर आता है, जैसे उनका नब्बे से जब इधर वाला देखिएगा तो लगता है कि एक बार राष्ट्रीय फलक पर कुछ उनको मिले मिलेगा, मिल सकता है, चाहे वो कांग्रेस से मिले या भाजपा से मिले।
हाँ। नहीं, देखिए, राष्ट्रीय फलक पर मिलना और राष्ट्रीय फलक पर आ जाना दोनों बराबर की बातें होती हैं। Nitish Kumar बिहार में आज की तारीख में तीसरी बड़ी पार्टी के नेता हैं। इसके बावजूद अगर जो बिहार जैसे राजनीतिक रूप से संवेदनशील प्रदेश में इस बात की चर्चा चल रही हो या चलती हो कि नरेंद्र मोदी को परास्त करने के लिए Nitish Kumar को ही आगे लाया जाए, ये खुद में अपने आप में राष्ट्रीय फलक पर आने के बराबर है। ये सामान्य सा विषय नहीं है कि आपके पास 40-45 विधायक है और आप नरेंद्र मोदी जैसे व्यक्तित्व, नरेंद्र मोदी सिर्फ प्रधानमंत्री नहीं है, नरेंद्र मोदी आज अपने आप में एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूट हो चुके हैं,
फिर भी राष्ट्रीय इस सदी का तो अभी तक का सबसे बड़ा इस सदी।
सबसे बड़ा नेता वर्तमान में। और कई मायने में तो ये आ, पूरे माने इस एशिया जोन के सबसे बड़े नेता के तौर पर नरेंद्र मोदी को देखा जा रहा है या देखा जाता है या रिकॉग्नाइज किया जाता है, और उनके पैरेलल आपको खड़ा किया जा रहा है जहां पर आपकी राजनीतिक जमीन उनकी राजनीतिक जमीन के सामने एक चटाई के बराबर की हैसियत रखती है, एक कारपेट के बराबर आप हैं, तो ये अपने आप में राष्ट्रीय फलक पर आने से कम नहीं है।
जी जी बिल्कुल। मतलब कि भले ही जनाधार ना हो मगर उनका एक व्यक्तित्व या प्रभाव कह सकते हैं कि बनता है एक संयोग।
मुझे लगता है कि जनाधार का मसला नहीं है, ये Nitish Kumar की एक तरीके से कहिए कि
चालाकी।
चालाकी, चूंकि Nitish Kumar तो खुद से नहीं कह रहे हैं कि मैं केंद्रीय भूमिका में जाना चाहता हूं, उनके लोग कह रहे हैं या Nitish Kumar के सही आरजेडी,
आरजेडी कह रही है, तेजस्वी कह रहे हैं, लालू कह रहे हैं, सब
कई बार ऐसा लगता है कि Nitish Kumar जाना नहीं चाहता, इनको कुछ लोग पहुंचा देना चाहते हैं जबरदस्ती धकेल के कि ना।
मीडिया में आके कहते हैं हमको प्रधानमंत्री बनने की हैसियत नहीं है, औकात नहीं है, सीटें नहीं है, संभव ही नहीं।
हाँ, लेकिन इनके साथ रहने वाले लोग और इनके सहयोगी दल की तरफ से बारंबार मांग उठ रहा है, तो ये मांग उठना, अब कोई आज की तारीख में कहे कि धीरेन्द्र कुमार को नरेंद्र मोदी के पैरेलल खड़ा किया जाए, हम भले चुनाव लड़ें, जीतें, हार जाएं, लेकिन अगर अगर किसी अगर किसी बुद्धिजीवी के मन में ऐसी चर्चा हो जाती है, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धि है।
खड़ा कहा जा रहा है।
ये Nitish Kumar के लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है कि जिस पार्टी का वजूद राष्ट्रीय स्तर पर नहीं है, जिस नेता का अपने गढ़ में वजूद तीसरे पायदान पर खड़ा होता हो, और फिर भी आप एक ऐसे व्यक्ति के बारे में चर्चा एक ऐसे व्यक्ति के पैरेलल आपको खड़ा किया जा रहा है जिस व्यक्ति को पिछले आठ साल से अपराजेय माना जाता हो।
फिर भी चर्चा होता है।
ये अपने आप में आपके राष्ट्रीय फलक पर आने के से कम नहीं है।
अच्छा, नीतीश जी का जो ये अचानक अचानक जो क्या कहते हैं अब जो उम्र का असर है या क्या गुस्सा हो जा रहे हैं, ये सब क्या समझा जाए राजनीति में? चिड़चिड़ापन या क्या क्या कहते हैं उसको, सत्तर बहत्तर साल में जो बमक जाते हैं, अगर आप <laughs> भाषा बोले कि बमक गए नीतीश बाबू, छपता है उस पर टाइटल।
अब मुझे लगता है कि Nitish Kumar जब चिड़चिड़ा व्यवहार करते हैं, रूखा व्यवहार करते हैं, तो मैं उनके पूरे बॉडी लैंग्वेज को देखता हूं तो ऐसा लगता है कि Nitish Kumar राजनीतिक अवसाद के दौर से गुजर रहे हैं। अवसाद इस बात का भी हो सकता है कि जिस प्रदेश को गठबंधन में रहते हुए वो हर हाल में अपनी हनक पर चलाते रहे हैं, उस प्रदेश में गठबंधन गठबंधन को बदलने के बावजूद स्टेटमेंट देने के बाद पलट के डिप्टी सीएम की तरफ देखते हैं, इस तरीके से लगता हो जैसे कि रजामंदी ले रहे हैं कि बाबू जो हम बोल रहे हैं सो सही है ना। ये एक तरीके का अवसाद है। अवसाद इस बात का भी है कि आज वो लड़का उनके कंपटीशन में उनके पैरेलल आके खड़ा हो गया जिसके पिता को वो राजनीतिक रूप से परास्त किए हों, रणनीतिक रूप से परास्त किए हों। अवसाद इस बात का भी है कि मेरा पुत्र कहाँ रह गया और मेरे सहयोगी, मेरे प्रतिद्वंदी का पुत्र कहाँ से कहाँ निकल गया। अवसाद इस बात का भी है कि 2013 में हम जिस व्यक्ति से लड़ते हुए अलग हो गए थे, उसी व्यक्ति के सामने हमको 2017 में सरेंडर करना पड़ा और उन्नीस सौ चौरानवे में जिस व्यक्ति से लड़ते हुए हम अलग हो गए थे, उसी व्यक्ति के गोद में जाके 2022 में पुनः हमको दूसरी बार बैठना पड़ा। तो ये तमाम चीजें जो है ना, वो एक तरीके से आप खुद सोचिए कि जिस व्यक्ति के साथ ऐसी परिस्थिति चल रही हो,
वो वो नीतीश जी अपने इमेज से वो लगता है कि खुद खुश नहीं हो पा रहे हैं, ऐसा लगता है वो खुद
अपनी परिस्थितियों से खुश नहीं हो पा रहे हैं। अपनी परि उन लग, जैसे लगता हो ना कि उनको कोई चारों, जैसे कहा एक कहा जाता है ना कि पैर बांध के कोई दौड़ने के लिए कह रहा हो और दाव लगाया जा रहा हो कि तुम रेस जीत के दिखाओ, तुम तो रेस जीतने वाले घोड़ा हो, तुम रेस जीत के दिखाओ। और नीतीश ये कह नहीं पा रहे हैं कि भाई पैर की बेड़ी तो खोलो, इनके पैर में बेड़ी डाल के महागठबंधन के लोग इनको केंद्रीय नेतृत्व, केंद्रीय राजनीति में दौड़ाना चाहते हैं। और नीतीश के साथ परेशानी यह है कि अपने महागठबंधन के सहयोगियों की कह नहीं पा रहे हैं कि भाई पैर की बेड़ी तो खोलो, या ये नहीं कह पा रहे हैं कि तुम गलत उम्मीद हमसे पाल रखे हो, हम उस रेस के लायक नहीं हैं। मजबूरी में इनको उस रेस में जाना पड़ रहा है। साथ में चलने वाले लोग इनको इतना ना पुचकार दिए हैं कि अब आप ही नरेंद्र मोदी को हरा सकते हैं, आप ही नरेंद्र मोदी को हरा सकते हैं। अंतर्मन कह रहा है कि भाई तो फंस गए, हम कहाँ आ गए, कहाँ हम प्रदेश में। कई बार वो बोले हैं कि हम प्रदेश के राजनीति में खुश हैं, हम केंद्रीय राजनीति में नहीं जाना चाहते, क्योंकि उनको पता है कि अगर मेरी ताकत सबसे ज्यादा होगी तो 40 सांसद हमारे पास होंगे।
पता है चालीस चालीस साल और चालीस में भी ट्वेंटी ट्वेंटी पे ही रहेंगे, अधिक से अधिक चालीस चालीस वहाँ।
हा? नहीं नहीं, हम कह रहे हैं कि पूरा प्रदेश आप जीत गए, 40 होगा।
झार झारखंडों से आपको पांच गो सीट मिल गया, 45 होगा, आप 10% टोटल हाउस के स्ट्रेंथ के 10% से आप नीचे हैं, और आप चाह रहे हैं कि हम नरेंद्र मोदी के पैरेलल हमको लोग देखे।
चाहिए दो सौ बहत्तर।
आपको नरेंद्र मोदी के पैरेलल लोग दिखाना चाह रहे हैं, और वो तब जब 2014 के बाद से गठबंधन में रहने के बावजूद जनता सिंगल पार्टी को मेजोरिटी दे रही है। ठीक है कि वो गठबंधन से जीत के आ रहे हैं, लेकिन गठबंधन की राजनीति इस प्रदेश में, इस देश में 1990 से चलते आ रही है।
बिल्कुल। चलिए आखिरी सवाल एक रहेगा जिस पे है कि नीतीश जी अभी दबाव में काम कर रहे हैं या नहीं, काहे कि उनका अब तक का जो देखने का राजनीति का नज़रिया रहा है कि वो झटपट इस्तीफा देके या दूसरे पहले में या कुछ और बन जाते हैं, कर लेते हैं, जो उन्नीस सौ नब्बे से अभी तक उनका देखा गया। तो दबाव में रहते हैं कि मतलब कि आरजेडी वाला की यही दबाव डालते हैं।
नहीं, Nitish Kumar कभी भी झटपट इस्तीफा उस्तीफा दे के सब बेकार की बात है। कब Nitish Kumar झटपट इस्तीफा दिए?
एक बार रेलवे वेलवे वाला हो गया था तो दे दिए थे,
वो तो एक आईवश था। कैसे आईवश था? आसाम में शायद रेल दुर्घटना हुआ था, गैसल रेल कांड माना जाता है। दो महीना बाद लोकसभा का चुनाव होना था जनाब, और क्या।
इसीलिए दे दिए थे। मतलब गद्दी से भी जुड़ा हुआ,
Nitish Kumar को गद्दी से इतना प्रेम है कि ज्योतिषाचार्य ने कहा कि दो हज़ार उनतीस तक यह शख्स गद्दी पे ही रहेगा। Nitish Kumar को गद्दी से इतना प्रेम है कि 2020 के चुनाव के बाद इस शख्स ने कहा कि मैं गद्दी पर नहीं जाना चाहता था, बीजेपी वालों ने जबरदस्ती मुझे गद्दी पर बिठाया। लेकिन 2022 में जब ये पलटी मारते हैं तो ये क्यों नहीं कहते हैं कि आरजेडी वालों ने भी मुझे गद्दी पर दो हज़ार, 2022 में जबरदस्ती बिठाया। और Nitish Kumar को गद्दी से इतना प्रेम है कि महागठबंधन की मीटिंग में यह कहे कि 2025 तक हमको रहने दो भैया, 2025 के बाद हम छोड़ेंगे।
मतलब दबाव आरजे आरजेडी दबाव नहीं बना रहा है, क्या समझा जाए?
ये Nitish Kumar खुद में कसम, खुद की राजनीति में, खुद की परिस्थिति में कसमकस में जरूर जी रहे हैं, एक मनोवैज्ञानिक कसमकस में जरूर जी रहे हैं, लेकिन Nitish Kumar पर प्रशासनिक और राजनीतिक दबाव बना दे आरजेडी, आरजेडी के किसी नेता के अंदर इतनी रणनीतिक कुव्वत ही नहीं है।
चलिए, ये बात कर रहे थे धीरेन्द्र जी से, वरिष्ठ पत्रकार हैं, और तमाम बातें, लगभग पाँच छः सवाल हमने लिए हैं जो चंद मिनटों में हमने समझने का प्रयास किया। आप तक ये खबरें जा रही होगी। मेरा नाम हुआ रविकांत। धीरेन्द्र जी को बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा कि इतना वक्त निकाले और इतनी चीज़ें, मतलब एग्जाम्पल, इतना एग्जाम्पल का कैसे लाते हैं ये वाला इतना
धन्यवाद। आपको देखते हैं तो कुछ याद आता है, कुछ नीतीश जी को तो देखते हैं तो याद आता है, और कोशिश करते हैं कि चीजें ये
मतलब एग्जाम्पल बोल रहे थे तो हमको हंसी भरा, मगर हम हंस न रहे थे, इतना पैर बेड़ी था हम।
तो ये चीजें चलते रहती हैं। और सी
कब से कब से कर रहे थे पत्रकारिता से, कब से जुड़े?
पत्रकार एक्टिव एक्टिव पत्रकारिता से तो मैं 2005 में जुड़ गया था, लेकिन मैं जिस समय यूपीएससी की तैयारी करता था उस समय मेरे दोस्त कहते थे कि तुम आईएएस बन गए तो ठीक है, नहीं तो पत्रकार बन जाना। तो
कई लोग कई लोग प्रशासनिक सेवा की तैयारी करते, रवीश कुमार का ही सुने, वो भी यही बताते थे कि प्रशासनिक सेवा में जाना चाहते थे, फिर इधर आ गए ये।
नहीं, मैं जाना नहीं चाहता था, मैं जाना नहीं चाहता था, मैं तय
हम्म। मतलब फेलुअर स्टूडेंट होकर पत्रकार बना जा सकता है, ऐसे कह सकते हैं?
आ, ये आ, इसको ऐसे कहा जा सकता है कि हाँ ये बात, और कोई स्टूडेंट फेलुअर नहीं होता है, कुछ लोग सक्सेसफुल होते हैं, लेकिन जो सक्सेसफुल नहीं वो फेलुअर नहीं हुए हैं, उनके लिए शब्दों का कुछ चयन होना चाहिए जो कि जिससे उसका सम्मान बचा रहे।
उधर का जानकारी लेके इधर। फेलुअर चुभ गया लगता है फेलुअर वाला।
नहीं, चुभने वाली बात नहीं है, लेकिन मैं ये कहता हूं कि आ, आ, ऐसा नहीं है कि जो राजनीति जो प्रशासक बन जाते हैं वो सफल ही होते हैं, क्योंकि सफल सिर्फ आईएएस क्रैक करना सफलता का पैरामीटर नहीं है।
नहीं।
कितने आईएएस हैं जिनको आप पहचानते हैं? अगर एज ए पत्रकार रविकांत कश्यप को यह लगता है कि धीरेन्द्र कुमार की बात की जानी चाहिए और धीरेन्द्र कुमार से बात की जानी चाहिए किसी विषय पर, तो मैं एज ए पत्रकार अपने आप को सफल मानता हूं। एज ए आईएएस अगर जो किसी को लगता हो कि यहाँ का डीएम कौन है मैं नहीं जानता, यहाँ का चीफ सेक्रेटरी कौन है मैं नहीं जानता, देश का चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है बच्चे नहीं जानते हैं, देश सूचना आयुक्त कौन है बच्चे नहीं जानते हैं, इसका मतलब कि एज ए आईएएस आप सफल नहीं है।
नहीं, बिल्कुल।
सफल आप तभी हैं जब किसी के मानस पटल पर छाप छोड़ने में कामयाब होते हैं।
चलिए, सफलता सफलता पे हम भी बात करेंगे समय मिलते ही। अभी के लिए इतना ही कहेंगे। काफ़ी दिलचस्प बातें और करते हैं राजनीति से अलग हटके भी। अभी के लिए धन्यवाद।
धन्यवाद।